हेलो एवरीवन, जो SOL के सिक्स सेमेस्टर के जो सब्जेक्ट्स और सिलेबस हैं वो कंफर्म कर दिया गया है अब SOL की ऑफिशियल वेबसाइट पे। कल मैंने एक इस पे वीडियो बनाई थी और आज तुरंत ही अब जो है वो ऑफिशियली भी कंफर्म कर दिए गए हैं आपके SOL के सिक्स सेमेस्टर के सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट्स कैसे चेक करने हैं, सिलेबस कहाँ से डाउनलोड करना है, ये भी आपको बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा। तो सबसे पहले तो आप सभी को गुड मॉर्निंग और SOL की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पे एक CBCS वाले ऑप्शन पे हम लोग क्लिक कर देंगे, CBCS syllabus UG वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए अब आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा अभी BA प्रोग्राम का। देखिए सबसे पहले हम BA प्रोग्राम पे ही आएंगे और नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं ये सेमेस्टर वन का है, इसे नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना सेमेस्टर सिक्स का जो है देख सकते हैं आप लोग, सब्जेक्ट्स के जो नेम है और जो आपको देखने को जो सब्जेक्ट्स के नेम है आपके वो शो हो रहे होंगे। अब आपके दो तो डिसिप्लिन कोर्स हो गए। अगर मान लीजिए आपके जो दो डिसिप्लिन कोर्स हैं वो इकोनॉमिक्स है, तो आपको इकोनॉमिक्स के अंदर क्या पढ़ना होगा, economics development and policy in India, ठीक है, पार्ट टू इसका आप लोग पढ़ेंगे। अगर आपका एजुकेशन है तो education in India policy and practices, ठीक है, तो ये आपको पढ़ना होगा। इंग्लिश के अंदर आप लोगों को पढ़ना होगा, ठीक है, इंग्लिश के अंदर इंग्लिश वर्ल्ड लिटरेचर्स। अगर आपने Hindi लिया है तो कोश विज्ञान, शब्दकोश और विश्वकोश, और हिस्ट्री में आप लोगों को पढ़ना होगा, ठीक है। ये आपके जो सब्जेक्ट्स हैं वो मेंशन कर रखे हैं। पॉलिटिकल साइंस में होगा आपका political science understanding globalisation, Sanskrit के अंदर आपका मैथमेटिकल ट्रेडिशन इन संस्कृत, ठीक है। तो ये सब आपको पढ़ना होगा अपने डिसिप्लिन कोर्सेज के अंदर। इसी के अंदर आता है आपका स्किल इन्हांसमेंट कंपलसरी कोर्स, ठीक है, यानी कि आपका जो SEC है वो आपका आता है। अब इसमें अगर आपने देखिए इकोनॉमिक्स ले रखा है, अगर आप इकोनॉमिक्स में हैं तो आपको तो पढ़ना होगा इकोनॉमिक्स के अंदर, यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, ठीक है। इस हिसाब से ही आपको चलना होगा। एजुकेशन के अंदर मीडिया एंड एजुकेशन, हिस्ट्री के अंदर radio and cinema in India, ठीक है। आपका पॉलिटिकल साइंस के अंदर कन्फ्लिक्ट एंड पीस बिल्डिंग, ठीक है। संस्कृत में आपको पढ़ना होगा, ये दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस तरह पढ़ना होगा अपने स्किल इन्हांसमेंट का सब्जेक्ट जो भी आपने चूज़ करेंगे उस हिसाब से आपको उस सब्जेक्ट के अंदर ये पार्ट पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है आपकी आखिरी और जीई की, यानी कि जेनरिक इलेक्टिव की। अब जेनरिक इलेक्टिव में एक डाउट मैं आपका क्लियर कर देता हूँ। अगर मान लीजिए आपने फिफ्थ सेमेस्टर में जैसे पॉलिटिकल साइंस लिया था तो क्या आप सिक्स सेमेस्टर में ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं। देखिए क्यों, क्योंकि आपने फिफ्थ सेमेस्टर में जो पढ़ा था वो था अंडरस्टैंडिंग गांधी, और आप जो सिक्स सेमेस्टर में पढ़ेंगे वो है human rights, gender and environment. तो आप लोगों को ये नहीं सोचना कि मैंने फिफ्थ में भी जीई में पॉलिटिकल साइंस लिया था तो क्या मैं सिक्स्थ में ले सकता हूँ? आप बिल्कुल ले सकते हैं, कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं होगी। हिस्ट्री में दिल्ली थ्रू द एजेस, ये शायद आप लोगों ने पहले पढ़ रखा होगा तो ये आपको ना ही मिले।
इकोनॉमिक्स में प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। तो ये तो बात हो गई आज हमारी बीए प्रोग्राम की, जो कल मैंने डिस्कस नहीं कर पाया था, इसीलिए आज सबसे पहले ही इसी को डिस्कस किया है। अब बात आती है बीकॉम प्रोग्राम की।
हेलो गाइज, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक बेस्ट ऐप के बारे में जिसका नाम है फिलो। फिलो ऐप पे गाइज आप अपने किसी भी क्वेश्चन, किसी भी डाउट, यहाँ तक कि जेई और नीट के बड़े बड़े क्वेश्चनों का जो जवाब है वो पा सकता है लाइव वीडियो कॉल के थ्रू। तो बस आप लोगों को करना क्या है, ऐप का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसको जाएं, डाउनलोड करें, मोबाइल नंबर के थ्रू रजिस्टर करें और मेरा प्रोमो कोड यूज करना ना भूलें AKK001। इससे आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जाएं अभी डाउनलोड करें और पूछें अपने बड़े बड़े सवालों का जवाब, वो भी तुरंत।
नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन कर देंगे तो बीकॉम प्रोग्राम के देखिए यहाँ पे दे रखे हैं डीएससी, ठीक है, एनी वन। अब इन तीन में से आपको कोई एक चूज़ करना पड़ेगा जो हमने कल ही बात कर ली थी, banking and insurance, management accounting और कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग सिस्टम, ठीक है, इनमें से कोई एक आपको चूज़ करना पड़ेगा। तो आप उस हिसाब से अपनी स्टडी शुरू कर दीजिएगा। डीएससी यानी कि जो आपका डीएससी 2 होगा यानी 4, यहाँ पे इनमें भी एनी वन में आपको कोई एक ही चूज़ करना होगा। International business, fundamental of investment, organisational behaviour और बस यही चॉइस होंगी, इनमें से आपको एक चूज़ करना पड़ेगा। रही बात आपकी एसईसी के अंदर, तो इसमें आपको एडवर्टाइजिंग या फिर पर्सनल सेलिंग एंड सेल्समैनशिप को इनमें से एक चूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे जीई के अंदर आपका प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, यहाँ पे आपको वही सब्जेक्ट दिया गया है जो हमने कल बात की थी, ठीक है। यहाँ पे शेयर वो तो इंट्रोडक्टरी था, लेकिन इस बार आपको कोई चॉइस नहीं, इस बार ये पढ़ना होगा प्रिंसिपल ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। तो चेंज करा गया है जीई का सब्जेक्ट भी। बीकॉम ऑनर्स पे आएंगे, नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन कर देंगे तेजी से आते हुए, कोर कोर्सेज यहाँ पे तय हो जाएंगे, ठीक है। ऑडिटिंग एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस, ठीक है, और आपका गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी जीएसटी और कस्टम्स लॉज आपको पढ़ने होंगे। डीएससी के अंदर आप लोगों को इनमें से कोई एक पढ़ना होगा, फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट या फिर, ठीक है, कंपनसेशन मैनेजमेंट। और डीएससी 4 के अंदर भी आपको दो चॉइसेस दिए जाएंगी, एनी वन इनमें से कोई आपको पढ़ना होगा, international business and industrial relations and labour laws, ठीक है। तो ये तो बात हो गई हमारी बीकॉम ऑनर्स की। अब बात करते हैं बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस की। उनको कल ही बता दिए गए थे, वही इनके कोर सब्जेक्ट्स रहेंगे, मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफी और इंडियन पॉलिटिकल थॉट 2, ठीक है। डीएससी के अंदर भी कोई चॉइसेस नहीं दी गई हैं, मतलब इनके चारों सब्जेक्ट जो हैं वो कंफर्म है, पब्लिक पॉलिसी इन इंडिया और Indian foreign policy in a globalising world, ठीक है। तो ये आपको चार सब्जेक्ट जो हैं पढ़ने होंगे बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस के बच्चों को। बात आती है फिर बीए इंग्लिश ऑनर्स की। इंग्लिश ऑनर्स के लिए भी नीचे आ जाएंगे, जो ये दो सब्जेक्ट कल ही आप लोगों को बता दिए गए थे, मॉडर्न यूरोपियन ड्रामा और पोस्ट कॉलोनियल लिटरेचर्स। और डीएससी के अंदर भी चॉइसेस नहीं है, लिटरेचर्स एंड सिनेमा और लिटरेचर एंड डिसेबिलिटी। तो ये हो गई बात हमारी सब्जेक्ट्स के ऊपर। अगर देखिए अभी हम SOL की वेबसाइट पे आते हैं, सीबीसीएस सोर्सेज पर, रिसोर्सेज पर हम क्लिक करते हैं, तो यहाँ पे जो है आपका सिलेबस तो अभी नहीं आया है। इस वाली पे अगर हम अभी हम क्लिक करेंगे तो देखते हैं आप सेमेस्टर फिफ्थ तक का ही शो हो रहा है। ऐसा ही स्टडी मटेरियल में है, स्टडी मटेरियल वाले ऑप्शन पे भी क्लिक करेंगे तो फिफ्थ सेमेस्टर तक का ही है, अभी यहाँ पे वो भी अवेलेबल नहीं कराया गया है। तो ऐसे में क्या करना है अब वो सुनिए।
दिल्ली यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद मेन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। अब मेन्यू वाले बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे, सिलेबस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, 2019 टू 2022, ठीक है, ये मैंने आपको बताया था 2020 पे। अब यहाँ पे नीचे आएंगे क्योंकि ये मास्टर कोर्स इसका है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है नीचे आने के बाद कंटिन्यू का, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, आपको सबसे पहले मैं बात कर देता हूँ बीकॉम वाले बच्चों की। जैसे बीकॉम प्रोग्राम के हैं तो उनको क्या करना है, अपना जो अपने सिलेबस जानना है अगर उनको, तो उनको क्या करना है, डिपार्टमेंट के सेक्शन में आप यहाँ पे देख रहे हैं डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स में उनको मिल जाएगा बीकॉम प्रोग्राम और बीकॉम ऑनर्स, ठीक है। इस हिसाब से वो लोग अपनी पीडीएफ डाउनलोड करेंगे और अपना जो सिलेबस है वो चेक कर लेंगे। ऐसे ही नीचे आएंगे, नीचे की आएंगे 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 और यहाँ पे अब आपको देखने को मिल रहा होगा, देखिए डिपार्टमेंट ऑफ Hindi. अब देखिए, जैसे मैं आपको एक बार पहले इंग्लिश का बता देता हूँ, जैसे इंग्लिश ऑनर्स के बच्चे हैं तो यहाँ पे उनको देखने को मिल रहा होगा six semester B A honours English, ठीक है। तो यहाँ से वो ईजिली इसे डाउनलोड कर सकते हैं जो भी उनका सिलेबस है। डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस के सेक्शन में आएंगे तो जो पॉलिटिकल साइंस के बच्चे हैं वो लोग जो है अपना सेक्स जो अपना सिलेबस है वो डाउनलोड कर पाएंगे यहाँ से, ठीक है। ये दे रखा है बी ए, ठीक है, पॉलिटिकल साइंस सिक्स सेमेस्टर की जो पीडीएफ है B A honours political science की वो दे रखी है, यहाँ से वो लोग इसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो अब बात आती है लेकिन अभी भी हमारी बीए प्रोग्राम का क्या, तो उन लोगों को भी सेम यही चीज़ करनी है। उनके दो डिसिप्लिन सब्जेक्ट हैं, उस उस डिपार्टमेंट पे आप लोग विजिट करेंगे। जैसे आपका अगर मान लीजिए एक हिस्ट्री है डिसिप्लिन सब्जेक्ट में, तो आप लोग नीचे की ओर आएंगे और आप डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री वाले सेक्शन में आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद आप देखिए बीए और ये आपको मिल जाएगा BA programme history six semester. तो यहाँ से आप लोग को ऐसे डाउनलोड करना है। इकोनॉमिक्स है तो दोबारा इकोनॉमिक्स वाले सेक्शन में जाएंगे और इकोनॉमिक्स की जो है सिक्स सेमेस्टर की पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपका जो मेन डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। अब आपको Subjects पता चल गए हैं, आपको क्या क्या पढ़ना है, तो अब अपनी प्रिपरेशन जो है वो आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं। कोई दिक्कत अब आप लोगों को लगभग रह तो नहीं गई होगी मेरे हिसाब से, जितना मुझे लगता है। बाकी ये Video पसंद आई है तो आप लोग इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और हो सका तो आज दूसरी Video भी आ जाए अभी चैनल पे, क्योंकि आज छुट्टी है इसीलिए आज टाइम है मेरे पास। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और Instagram Telegram पे फॉलो कर लीजिएगा। कोई भी डाउट है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।